Hello everyone, welcome back again to online education, I am Anuj Jagat and students, previous video में आपने Tally की introductions के बारे में देखा था So, आज वही वीडियो को थोड़ा आगे लेके जाते हैं, यानि आज मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि Tally में किस तरह से company create होती है Because अगर अपने को Tally सीखना है, अपने को Tally पूरा डीटेल में नौलेज चाहिए, तो सबसे पहले अपने पास company होनी जरूरी है Without company आप Tally में कुछ भी नहीं कर सकते है So, सबसे पहले कैसी किस तरह से company create करते हैं, तो आज के वीडियो में हम लोग सबसे पहले वो देखेंगे So, आपको पूरी जानकारी चाहिए, तो यह बहुत छोटा सा वीडियो है, तो पूरे एंट तक आपको देखना है, ताकि आपको पूरा knowledge मिल पाए So, चलो स्टार्ट करते है, किस तरह से तरह से तरह से तरह से company create करने चाहिए की भी अविलेबर है, उसके लिए हमनों प्रेस करेंगे Alt-W, So, यहां से आप keyboard से Alt-W दबा के आप वरके Education Mode में जाओगे, उसके बाद आपको यहां पर दो option दिये रहेंगे, Select Company या तो Create Company, अगर आप टेली पर यहां पर आपको कमपनी पहले create करना पड़ेगा, So, उसके लिए आपको create company में जाना है, create company पे जाके आप enterprise करोगे, So, आप create company में जाओगे, महां पर आपको company creation का form मिलेगा, आपको यह form फिलप करना है, Form में सबसे बिल आपको पूछेगा name of the company, So, यहां पर आप अपनी company का नाम दे दो, So, मैंने एक नाम दे दिया my company, mailing name आपका same रहेगा, आपकी company का address, तो यहां पर आपका जो भी company रहेगा, उसका जो भी आपका address रहेगा, आप address defined कर दिया, फिलाल example, for example, मैंने लिए मलाड में मुंबई, then आपका country, तो country में मैंने select कर दिया, इंडिया, state में में भाराष्टा सिलेक कर दिया, पिन कोड आपका जो भी रहेगा, आप आपके apply कर दो, then आपके other contact details होते है, ज आप जो company का accounts कर रहे हो, वो कौन से financial year का कर रहे हो, अगर आप suppose 2020-2021 का accounts कर रहे हो, तो आपका financial year जो चालू होगा, वो 1st April 2020 में होगा, because अभी हमनों 20-21 के financial year में आ चुके, so आपका financial year चालू होगा 1st April 2020, and यह books beginning from का date भी रहेगा 1st April 2020, उसके बाद टेली ओल पास्वर्ड एक advanced password है, वो लोग लेटर हों देखेंगे बाद में, फिलाल आप उसको enter मारके skip कर सकते हो, then आपको एक आएगा use security control, मतलब कि आपकी जो company है, अगर आपको उसको user एक password देना, user ने password देना है, so आप यहाँ पर use security control option को yes कर दीजे, y press करके, name of administrator में आप user name डाल सकते हो, फिलाल मै अगर आप license version में काम करें, तो ही yes करना है, because अगर आपने इसको yes किया, तो यह company आपके execution mode में काम नहीं करेंगा, बाकी नीचे आपका currency information रहता है, जो as it is आपको जैसा है वैसा छोड़ देना है, उसको आपको सिर्व एंटर, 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 एंटर करके accept करना है, टैली में आप जो भी चीज़ create करते हैं, उसको आपको लाश में accept करना पड़ेगा, तो accept करने के लिए आप या तो enter press कर सकते हो, या तो आप y press करके उसको accept कर सकते हो, accept करते हैं, आपको login के लो option पूछेगा, तो आपको login में use, आपका username डाल दीजे, रोशन, password डाल दिया मे क्या करना है, सबसे पहले आप company बरने के बाद, आपको जो सबसे पहला काम करना है, वह आपको आपकी company में GST का feature activate करना है, तो उसके लिए यहाँ पर आपको दिया है F11 features करके, so आप F11 features में जाने के बाद यहाँ पर अलग-अलग features दिये हो है, उसमें से taxation feature को yes करना है, तो आपको पहला option दिया जाएगा Enable Goods and Service Tags that is called GST आप यहां से GST के option को वाइप्रेस करके enter करके yes कर दोगे GST details को भी आपको yes करना है वो yes कर देए आपको GST के details पूछेगा वहाँ पे आपके GST के registration का जो details रहेगा जैसे आपका state, registration type, regular है के composition है तो हमने यहां पे regular ले लिया, आपके company का GST number, फिलाल मेरे पास कोई GST number suppose नहीं है तो मैं उसको blank छोड़ देता हूँ, enter, आपका GST कभी से apply के बल है आपने बोला 14-2020 से apply के बल है, आपका GST return आप कैसे बढ़ते हो, monthly बढ़ते हो के quarterly बढ़ते हो करना है, tally के अंदर how to create a company, तो आपने एक company बनाया, एन उसके अंदर हम लोग GST के feature कैसे activate करेंगे इसके बाद जो lecture है, that is, master's कैसे बनाना है, वो हम लोग देखेंगे next video में, तब तक के लिए ठेंक लिए So students, I hope ये वीडियो के बारे में आपको बहुत अच्छी knowledge मिली है, अगर इसमें भी कुछ भी doubt है कि किदर query आ रही है आपको तो आप बे जिजग मुझे call कर सकते हो, या फिर WhatsApp पे message कर सकते हो, So आपकी query doubts जो भी हो सकती है, वो हम लोग easily solve कर सकते है, So वैसे ही आपको नए-ने videos रोज मिलते जाएंगे, So हर एक वीडियो देखो, knowledge लो जितना हो सके उतना, ये जो quarantine time period जो चालू है, उसको waste मत करो, ये बार-बार ऐसा time नहीं मिलेगा, आप जितनी हो सके उतनी studies करो, and guys please stay stay home, stay safe, thank you so much students.